बात करते हैं आज की वीडियो, आ जाएँ। आज की इस वीडियो में दोस्तों आपको कुछ दिखाने नहीं वाला मैं, बल्कि जानकारी देने वाला हूँ। क्या जानकारी देने वाला हूँ, आइए बैठ के जानते हैं। दोस्तों इधर थोड़ा बैठ जाते हैं। दोस्तों हर वीडियो में अपन देखते हैं, आप लोगों को मैं नई नई डिज़ाइनें दिखाता हूँ, पर क्योंकि यूट्यूब का अपना काम है, बहुत सारे मेरे यूट्यूब से कस्टमर्स आ रहे हैं, एक ही सवाल रिपीटेडली आ रहे हैं, जैसे इधर होटल रहने के लिए क्या व्यवस्थाएँ हैं Surat के अंदर, जीएसटी नंबर लेना ज़रूरी है, मैं एकदम छोटे गांव में रहता हूं तो वहां तक ट्रांसपोर्ट आपका पहुंचा पाएगा कि नहीं पहुंचा पाएगा, आप कच्चे में माल दे पाओगे कि नहीं दे पाओगे, ऐसे बहुत सारे सवाल है दोस्तों। उनकी मैंने बाकायदा एक लिस्ट एक्सेल से बनाई है दोस्तों, सब सवालों के जवाब, सारे आपके जितने भी सवाल है सब मैंने लिखे हैं, जो बहुत कॉमनली आस्क्ड है, जो कॉमन नया व्यापारी शुरू करना चाहता है काम तो उसके मन में ये सवाल आते हैं। और थोड़ा मेरा गाइडेंस है जो मैं आपको अपने 40 साल पुरानी दुकान में और 5 साल के मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से आंसर करने वाला हूँ। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों आज की ये लाजवाब वीडियो। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, अपन देखते हैं यहाँ पे, जैसे पहली चीज़ है कि <coughs> जीएसटी नंबर के बिना माल मिल पाएगा कि नहीं। दोस्तों इसका कंसेप्ट आपको समझा देता हूँ। अगर आपका अच्छा काम है, आप आगे भी माल जीएसटी में बेचना चाहते हो तो आप जीएसटी नंबर रजिस्टर करा के ही लीजिए, क्योंकि आपको तो रिफंड मिल जाएगा उसका। लेकिन आपकी छोटी सी दुकान है, नया स्टार्टअप करना चाहते हो, घर से माल बेचना चाहते हो, तो बिना जीएसटी नंबर के भी आप आओगे, आपको कोई भी आराम से माल दे देगा। जीएसटी लगा के आपको ऑब्वियसली मिलेगा, पर आप उसका टैक्स बेनिफिट नहीं ले पाएंगे। बस इतना फ़र्क है दोस्तों, बिना जीएसटी के भी माल तो आपको मिल ही जाएगा, ठीक है। तो ये तो बेसिक सी चीज़ है, जीएसटी नंबर नहीं है कोई टेंशन नहीं है। ध्यान रखें आधार कार्ड या पैन कार्ड साथ में लेके आ जाएं, और हाँ बाहर वाले कंप्यूटर में बना लो, यहाँ पे अभी दस मिनट बाद, हाँ ठीक है आ जाएं, प्रिंट आउट ले लें। थोड़ा अपन पीछे चलते हैं क्योंकि यहाँ पे हमारा बिलिंग और पैकिंग होता रहता है। खाली इतना ध्यान रखें कि पैन कार्ड ले आए, इधर आ जाए, इधर आ जाए, इतना दूर नहीं, बस पैन कार्ड ले आए, आधार कार्ड ले आए, आपको कोई भी Surat के शहर में माल दे देगा, कोई दिक्कत नहीं रहेगी। अगला सवाल, बहुत सारे इधर आप Surat आए दोस्तों तो आपको रेलवे स्टेशन पे आप आ जाए ना दोस्तों, तो आपको बहुत सारे ऐसे चलते फिरते ऑटो वाले ये सब भी एजेंट मिल सकते हैं कि भाई हम आपको अच्छे मैन्युफैक्चरर के पास पहुंचा देंगे, चलिए हमारे साथ।
ये सब नहीं दोस्तों, प्रॉपर एजेंट होते हैं इधर Surat में, प्रॉपर एजेंट्स होते हैं जो मार्केट में जिनकी दुकानें होती है उसके अंदर एजेंट्स प्रॉपर बैठते हैं। वो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, मैं खुद बोलता हूँ एजेंट से काम करिए, क्योंकि क्योंकि मेरी दुकान में दोस्तों आपको बोलूँ 60 टू 70 परसेंट दोस्तों एजेंट के थ्रू माल बिकता है। जो भी बड़े व्यापारी है, बहुत वीडियो आप यूट्यूब पे देखोगे, एक वीडियो में भी कोई नहीं बोला कि एजेंट्स के थ्रू माल लो, कोई नहीं बोलता दोस्तों। पर मेरा खुद का मैन्युफैक्चरिंग का काम है, मेरे को पता है एक एक कस्टमर मेरे पास छोटे मोटा आएगा तो उससे कुछ नहीं होगा, मेरे को बड़े हाथी कस्टमर चाहिए होते हैं दोस्तों, होलसेल का काम करता हूँ मैं, वो एजेंट ही लेके आता है। प्रॉपर एक फॉर्मल तरीका होता है काम करने का दोस्तों, उसमें एजेंट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि एजेंट से काम मत करो, अच्छे एजेंटों से काम करना चाहिए, आपको भी करना चाहिए दोस्तों, पर ऐसे चलते फिरते ऑटो वाले से, होटल वाले से, वैसे एजेंटों को मत पकड़ लेना, क्योंकि उसमें कुछ नहीं रखा दोस्तों। तो प्रॉपर एजेंट पकड़ो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलते फिरते रास्ते पे आपको कोई मिल जाए वैसे एजेंट की कोई लाइबिलिटी नहीं होती दोस्तों, तो उस जाल में ना फंसे, बस इतना कहना चाहूँगा आपको। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। छुट्टियां दोस्तों, <coughs> Surat शहर में दोस्तों जैसे कपड़ा बाजार है तो यहाँ पे छुट्टियां होती ही नहीं है, खाली एक प्रॉपर वीक में एक संडे आता है तब आप लोगों को छुट्टी मिलेगी। तो मैं आपको बोलूँगा कि वो टाइम ना आए Surat, संडे को छोड़ के, बाकी कोई भी दिन आए मार्केट चालू रहता है। कोई प्रॉपर अच्छा फेस्टिवल हो, बड़ा फेस्टिवल हो, तब मार्केट ऑफ रहता है। जो Surat फेडरल ऐसे पेजेस अलग-अलग है, Surat कम्युनिटी ऐसे पेजेस है, वहाँ पे आप लोगों को दिख जाएगा कि हाँ आज मार्केट बंद है, Surat फोस्टा करके पेज है, वहाँ पे आपको दिख जाएगा कि आज मार्केट बंद है। या Surat में आप कहीं भी कोई भी दुकानदार के पास आने वाले हो तो उसको कॉल करके पूछ लें कि बंद है, ये फेस्टिवल पे बंद है क्या चालू है, ताकि आपको धक्का ना पड़े। बस इतनी सी बात है। मार्केट, Surat मार्केट का टाइम दोस्तों, टाइम की बात करूँ तो प्रॉपर आपको कहूँ तो 10 बजे मार्केट खुल जाता है, शाम को 8:30 बजे तक मार्केट चालू रहता है। तो ये टाइम के बीच में आप कोई भी Surat में कोई भी मार्केट या कोई भी दुकान में जाओ, आपका काम हो जाएगा। मैं 7-8 बजे सुबह 8-9 बजे मत जाइएगा, शॉप थोड़ी क्लोज रहती है सबकी, आप फालतू में धक्का पड़ेगा, रात को ज़्यादा लेट नहीं, 8:30 से पहले पहले जाना है अपन को, 10 बजे के बाद से। छुट्टियों का अपन को पहले से पूरा क्लैरिफाई करना है कि ऐसे मार्केट बंद रहता ही नहीं, खाली संडे को रहता है, तो कोई दिक्कत आएगी नहीं, इतना ध्यान रखना है अपन को। तो ये चीज़ है। अगली चीज़, Surat कैसे है? कोई कोई तो पूछ लेता भाई Surat कैसे है? Surat आराम से रेलवे कनेक्टिविटी है दोस्तों, आराम से आपको मिल जाएगी। पर अगर आप फ्लाइट से आना चाहें तो फ्लाइट से भी अच्छी कनेक्टिविटी है। पर आपको बताऊं Surat अगर आपको नहीं पता तो अहमदाबाद तो आराम से आ ही सकते हैं। अहमदाबाद से ज़्यादा कोई डिस्टेंस नहीं है, डेढ़ सौ दो सौ किलोमीटर का है, बॉम्बे से भी ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है, तो आराम से Surat आ जाएं। फिर Surat से तो रेलवे स्टेशन से दोस्तों बात करूँ, दो किलोमीटर दूर है ये पूरा कपड़ा बाज़ार, दो किलोमीटर दूर है केवल, और दो किलोमीटर के रेडियस में आपको पूरा Surat का कपड़ा बाज़ार देखने को मिल जाएगा। सिर्फ दो किलोमीटर के रेडियस में, वो भी बहुत बड़ा कह दिया मैंने, दो किलोमीटर मैक्सिमम है, उस रेडियस में आपको पूरा कपड़ा बाज़ार Surat का देखने को मिल जाएगा। अगर आप Surat आएँ तो कोई हेक्टिक नहीं है, कुछ नहीं है, खाली आपको हिम्मत बनानी है, मन बनाना है कि मेरे को व्यापार शुरू करना है, Surat आना है। एक बार Surat आए, कदम रखिए अपने, आपको पूरा आइडिया आ जाएगा कि कपड़ा बाज़ार का धंधा है कैसा। बहुत सरल है दोस्तों, कोई बड़ी बात है नहीं, तो Surat आराम से आप रीच कर सकते हैं। पर मैं आपको एक पर्सनल इसमें गाइडेंस दूंगा कि Surat आप नया काम चालू कर रहे हैं, Surat आना चाहते हैं, तो इसमें एक चीज़ का ध्यान रखें दोस्तों, पहले आपको पता होना चाहिए कि आपका टेस्ट क्या है, जो आप माल बेच रहे हो या बेचना चाहते हो वो खरीदेगा कौन, और खरीदेगा कौन ये आपको पता है कि ये खरीदेगा, तो ये भी पता होना चाहिए क्या भाव पे खरीदेगा वो। जैसे एक साड़ी है तो आपको पता होना चाहिए मन में कि हाँ ये साड़ी मैं आठ सौ रुपये में बेच सकता हूँ इस कस्टमर को, या ये टाइप के कस्टमर आएंगे इनको ये रेट में ये आइटम मैं बेच सकता हूँ, इतना आपको पता होना चाहिए। ये पता कैसे चलेगा अगर आप नया काम चालू कर रहे हैं तो? ये आपको ऐसे पता चलेगा दोस्तों, अपने आसपास की दुकानों में जाएं, वहाँ पे देखें कस्टमर क्या ले रहे हैं, उनके पास, दुकानदारों के पास क्या टेस्ट है, उनके पास एक्सपीरियंस है तो उनको पता है कि ये टेस्ट रखूँगा तो ये माल बिकेगा हमारा। तो आप भी थोड़ा देखिए क्या रेट में पूछताछ करिए, फिर Surat आके देखिए क्या रेट में आपको वो चीज़ मिल रही है। और दोस्तों खाली भाव से कुछ नहीं होता, भाव पे मत जाएं, खाली भाव पे मत जाएं, मैं कहूँगा। बहुत चीज़ें होती है, आप मेरी हर वीडियो में देखते हो, मैं आपको स्पेसिफिकेशंस देता हूँ कि ये साड़ी का कट है हमारा दोस्तों साढ़े छः मीटर, ये साड़ी में पाँच मीटर वर्क डाला गया है हम लोगों ने, इसमें बॉर्डर पूरा देते हैं, साड़ी का ब्लाउज ये कपड़े का है, वो कपड़े का है, कौन सा कपड़ा नहीं होना चाहिए, हर चीज़ बताता हूँ। आगे लटकन हम लोगों ने कितनी पीसेस लटकन दी है ये तक बताता हूँ दोस्तों। अंदर चार बुट्टे हैं, पांच बुट्टे हैं, पीछे दो बुट्टे हैं, बुट्टों में भी चोरी होती है, बहुत खेल होता है दोस्तों। ये सब जो भी आपको मैंने अभी पॉइंट्स बोले हैं पाँच सात की साड़ी में इतने सारे पॉइंट्स हैं, इनको गिनो, कपड़ा ब्लूमिंग डाइंग हुआ है कि नॉर्मल डाइंग हुआ है, ये सब देखना पड़ता है दोस्तों। क्वालिटी फॉल फील क्या है, ये सब दोस्तों एक्सपीरियंस के साथ धीरे धीरे आपको भी समझ आएगा कि हाँ ये चीज़ ऐसे देखते हैं, ये ऐसे देखते हैं। पर अभी भी आप Surat है तो लेंथ वेंथ ये सब तो बेसिक चीज़ें हैं दोस्तों, कोई भी पूछ सकते हो या आप पता कर सकते हो कि क्या चीज़ है। क्वालिटी का माल बेचें, हम तो यही कहेंगे दोस्तों। पहली बात, अगर आप नया शुरुआत करें क्वालिटी का भेज बेचिए, कस्टमर को आप पे भरोसा होगा, आप अच्छी चीज़ें बेच रहे हैं मार्केट में। तो ये चीज़ों का ध्यान रखें Surat आने से पहले। और क्या क्या क्वेश्चन है कॉमन वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ट्रांसपोर्ट क्वेश्चन पूछा गया कि भाई हम छोटे से गांव में एकदम साइड में रहते हैं, ट्रांसपोर्ट से आप माल भिजवा पाओगे या नहीं? दोस्तों मैं कहता हूँ इंडिया में नहीं, पूरे वर्ल्ड में कहीं से भी आप देख रहे हो, मेरे पास यूएसए, बैंकॉक, मॉरिशियस, मालदीव्स के भी कस्टमर आए हैं यूट्यूब से।
आप कहीं भी लोकेटेड हो ग्लोबली, कहीं भी ट्रांसपोर्ट की सर्विस, ये फलाना नहीं तो ढींगना, कोई ना कोई ट्रांसपोर्ट तो दोस्तों आपके वहाँ पहुँचा ही देगा। हमारे पास कोई एक दो ऐसा नहीं है कि एक दो ट्रांसपोर्ट है। Surat में कम से कम बोलूँ 500-700 अलग अलग ट्रांसपोर्ट है दोस्तों, अलग अलग, ये वो कुरियर फुरियर कितने सारे हैं दोस्तों। खाली आपका मन होना चाहिए मेरे को माल बेचना है, बाकी हर चीज़ की व्यवस्था आपका भाई अक्षय करा देगा। खाली मन होना चाहिए, मन बना लो मेरे को माल बेचना है, मेरे को कपड़े के कारोबार में इतना आगे बढ़ना है, खाली इतना आप मन में ठान लो, बाकी हर चीज़ उंगली दो दोस्तों, हाथ पकड़ने की जवाबदारी हमारी है, B.B synthetics की है। मन बना लीजिए, हर चीज़ में मदद आपकी हम कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपके वहाँ माल ट्रांसपोर्ट से गारंटीड पहुँच जाएगा दोस्तों, एक बिल्टी होती है, कोई दिक्कत नहीं है कि इधर से निकाल दिया आपके वहाँ नहीं मिलेगा, ऐसा कुछ होता ही नहीं है। माल यहाँ से निकला है तो आपके वहाँ मिलेगा ही, दो बात आती ही नहीं है, तो उसकी टेंशन लेनी नहीं है अपन को। और दोस्तों <coughs> अगली जगह, अगली, अगले पड़ाव पे पढ़ते हैं होटल। तो दोस्तों यहाँ पे होटल की बात करूँ तो जैसे ही रेलवे स्टेशन से आप निकलोगे बाहर, वहाँ से लेके मार्केट तक कम से कम 50 से 100 होटलें आ जाती है, अलग-अलग भाव में आ जाती है दोस्तों। पाँच सौ रुपये से शुरुआत हो जाती है, 500 से दस हज़ार रुपये तक की लिमिट नहीं है दोस्तों। अलग-अलग क्वालिटी की होटल आप अपने हिसाब से प्रेफर कर सकते हो। 500 में रुकना है उसमें रुकिए, दस हज़ार में रुकना है, पाँच हज़ार में रुकना है उसमें रुकिए। होटलों की कोई कमी नहीं है दोस्तों, आराम से साइट्स भी है, जैसे आपको देखना हो तो ओयो, मेक माई ट्रिप, बहुत सारी साइटें होती है, उन पे भी पहले से बुक करा के आ सकते हो दोस्तों आप लोग। तो होटलों की कोई दिक्कत नहीं है, आराम से आ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। पर एक चीज़ का ध्यान रखें दोस्तों, आधार कार्ड लाना मत भूलिएगा। अगर आप दो जन हैं, तीन जन हैं, तो तीनों का सेपरेटली आधार कार्ड मांगेगा वो होटल वाला। Surat Gujarat का ये शायद नियम है, हर जन का स्पेसिफिकली आधार कार्ड माँगता है। तो अपन को सबको कैरी करके लाना है, अपनी डिटेल्स कंपलसरी कैरी करके लाइएगा। यहाँ पे आके फालतू में आपको वो बोले कि ये नहीं है वो नहीं है तो कैसे होगा, ये सब अपन को नहीं चाहिए। डिटेल्स अपन को मैंडेटरी कैरी करके लानी है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अब देखिए दोस्तों, आप दुकानदार के पास तो आ गए, मैं ये नहीं कहता मेरे पास ही आए, कोई भी दुकानदार के पास आप Surat में आ गए तो उनको इन्फॉर्म कर दीजिए कि मैं आपके पास आ रहा हूँ। तो इन्फॉर्म आप कर देंगे दोस्तों तो कोई भी आप कहीं इधर उधर अटक गए या फंस गए तो वो आपको गाइड कर देगा या लड़का भेज देगा अपना नीचे तक कि हाँ यहाँ से ऊपर आ जाना। ऐसे तो आप होशियार हो, आराम से मैप में देख के आ ही जाओगे, पर फिर भी कोई दिक्कत हो तो इन्फॉर्म कर दीजिए। इन्फॉर्म करने से ये भी होगा कि बाई चांस कभी कोई दुकान मंगल हो या कुछ भी हो तो वो आपको बोल देगा कि अभी हाँ दुकान मंगल है या कुछ भी, तो आप इन्फॉर्म करोगे तो उसको भी क्लैरिटी रहेगी कि आप आने वाले हो। तो ये आपको करना है तो आप कर सकते हो, अच्छी चीज़ है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अब दुकान में तो अपन पहुँच गए, मेरी दुकान में भी आप पहुँच गए, तो दोस्तों सबसे आप तो अब मेरे को जानते नहीं हो क्या काम है मेरा, आपको पता नहीं, आपने फिर भी मेरी यूट्यूब देखी है, पर हर दुकानदार को तो आप इतना डिटेल में नहीं जान पाओगे जितना अच्छे से आप मेरे को जानते हो दोस्तों। तो उनकी दुकान में जाएँ, उसके बाद देखिए कि ये असली में मैन्युफैक्चरर है कि नहीं। ये आपको कैसे पता चलेगा दोस्तों? ये आपको ऐसे पता चलेगा, दुकान के अंदर जाएँ, उसके बाद देखिए असली में कच्चा माल इनके पास ताके पड़े हैं कि नहीं। पूरा एक जगह होनी चाहिए जो ताके इनसे भरी हुई हो, कच्चे माल से भरी हो। कोई अगर डायरेक्ट आपको ये सब साड़ियाँ रेडी दिखा रहा है दोस्तों, तो सीधा गणित है उसका, रीसेलर है। रीसेलर मतलब कोई और साड़ी बना रहा है, ये उससे खरीद रहा है और आपको चिपका रहा है दोस्तों। सीधी बात ये, इसको कहते हैं, इसको मैन्युफैक्चरर नहीं कह सकते दोस्तों, मैन्युफैक्चरर नहीं होलसेलर है वो। मैन्युफैक्चरर वो होता है जो कपड़ा खुद ले, कटवाए, बनवाए, कपड़ा शुरुआत से खुद बनाए, चेकिंग करवाए, पूरा प्रोसेसिंग खुद करवाए दोस्तों। उससे क्या होता है, कॉस्टिंग कम आती है, कॉस्टिंग कम आती है, आपकी खरीदी कम होगी, आपकी सेलिंग भी कम रेट में सेल करोगे, कम रेट में सेल करोगे तो सेल बढ़ेगी। जितना कम भाव उतनी सेल ज़्यादा, उतना ज़्यादा कस्टमर्स का भरोसा आप पे ज़्यादा हो जाएगा। तो ये चीज़ें अपन को देखनी है कि भाई दुकान में घूमोगे ना, आराम से आपको पता चल जाएगा खाली इसके पास पक्का माल है मतलब रेडी माल है मतलब ये रीसेलर है। अगर इसके पास कच्चा माल है, पूरी एक कहानी होती है दोस्तों, वर्क करके माल इधर पड़ा रहता है, ये वो बहुत बड़ा काम धाम चाहिए। अगर ये पूरा काम आपको खुद करना है ना, कम से कम मैं बोलूँ आपको अच्छा खासा अच्छा खासा आपको दोस्तों इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए इसके लिए। एक दो दुकान 500, मैं आपको बोलूँ 500 स्क्वायर फीट लेके दुकान बैठ जाओ, उसमें सब करो, इम्पॉसिबल है दोस्तों, इम्पॉसिबल। अच्छा खासा इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए तो उसके अंदर ये पॉसिबल हो पाता है। मैं आपको बोलूँ मेरी 5 से 7 दुकानें तो खाली कच्चे माल से भरी हुई है दोस्तों, जहाँ कच्चा माल आता है, प्रोसेस होके माल आता है, डायमंड वायमंड लगने जाता है या वर्क होके आ जाता है, तो इसके लिए भी एक स्पेस चाहिए। या तो रीसेल में ले लो, पर रीसेल में लूँगा तो आपको पता है भाव बढ़ जाएगा। तो अपन को परखना है कि ये मैन्युफैक्चरर है कि होलसेलर है, दोनों में बहुत फ़र्क है। नफ़े का फ़र्क आ जाता है दोस्तों, पंद्रह पंद्रह से लेके बीस टके का नफ़े का फ़र्क आ जाता है दोस्तों। ये सब चीज़ें ध्यान रखिए, नहीं तो चिप जाए, चेप देंगे आपको पंद्रह बीस टका, आपको ही भारी पड़ेगा दोस्तों, देख लीजिए। इसके अलावा <coughs> एक दो और चीज़ें आपको बताता हूँ। जैसे आप मेरे इधर देखते हो डेली मैं वीडियो चालू करता हूँ तो आपको पहले दिखाता हूँ कितने पार्सल लग रहे हैं दोस्तों। डेली टू डेली ये उठते हैं, खुद का टेंपो वाला हमारा। आज आपने इधर मेरे आके माल लिया, आज के आज उठेगा दोस्तों ये। 4 बजे से पहले आप मान लीजिए इधर अभी तक पैकिंग चल रही है, अभी टाइम बात करूँ तो 3 बजे, अभी 4 बजे तक इधर पैकिंग चलेगी। 4 बजे तक आप उससे पहले कोई भी माल लो, आप कोई भी मेरी दुकान से इधर तुरंत उसी दिन पैक होगा, चला जाएगा। कारण क्या है दोस्तों कि इतना जल्दी हम पैक कराते हैं, हम भी एक एक दिन दो दो दिन लेट कर सकते हैं।
जल्दी क्या है हमको, क्यों हम जल्दी करा रहे हैं इतना? दोस्तों सीधी बात है, जितना जल्दी मेरे इधर से माल निकालूंगा उतना जल्दी आपको मिलेगा, आपको जितना जल्दी मिलेगा उतना जल्दी आपके वहाँ सेल होगा। एक दिन भी अगर जल्दी सेल होगा ना दोस्तों, रोटेशन बढ़ जाता है, रोटेशन बढ़ जाता है। जितना फास्ट रोटेशन मेरा और आपका, उतना ज़्यादा नफ़ा अपन दोनों का। रोटेट करना होता है दोस्तों, ट्रांसपोर्ट ही खुद का है दोस्तों, कोई टेंशन नहीं है। यहाँ से लेके जो मेन ट्रांसपोर्ट तक होता है अपना लड़का ही भिजवा देता है, सेम डे डिलीवरी करता है ताकि कोई डिले ना हो अपनी, ठीक है। तो उसकी आप टेंशन ना लें कि आप कब माल निकालेंगे, हम तुरंत निकालेंगे। अगले क्वेश्चन पे पढ़ते हैं दोस्तों। अगली चीज़ है कि <coughs> क्वालिटी कैसे परखें, तो वो सब तो आपको मैंने बता दिया है दोस्तों। एक ही डिज़ाइन है ना, अगर मैं आपको बताऊं तो चलिए एक चीज़ दिखा देते हैं आपको। अब मैं आया ही हूँ तो ये देखिए <coughs> इधर है, ये देखिए एन चार सौ दो करके दो साड़ियाँ निकालूंगा मैं, भाई बहन डिज़ाइन, ओके, तो आपको समझ आएगा। ये देखिए दोस्तों, ये दो चीज़ें इधर हैं। इसका कपड़े का क्वालिटी थोड़ी सी थोड़ी सी कड़क है, ये ज़्यादा सॉफ्ट है। कलर में आप फ़र्क देख सकते हो, बहुत डार्क है, ये लाइट है। ये है, ये चीज़ कहूँगा तो नॉन ब्लूमिंग है और ये चीज़ है ब्लूमिंग, ये दोनों में फ़र्क है। ये सब दोस्तों फ़र्क पकड़ना अपन को सीखना पड़ेगा तो जाके आपको पता चलेगा। हर चीज़ में दोस्तों, हर चीज़ में आपको बोलूँ, एक ही दुकान में दोस्तों आपको दस क्वालिटियाँ मैं दिखा सकता हूँ मेरी दुकान में दोस्तों, कोई बड़ी बात नहीं है। पर इधर तो हमको पता है कि ये क्वालिटी का हम लोग एकदम ईमानदारी का काम है दोस्तों, तो मैं भाव का फ़र्क रखता हूँ कि ये ये रेट का है, इसमें एडिशनल ये काम हुआ है तो उसका रेट उतना बढ़ेगा तो उतना बढ़ेगा, उसमें नहीं है तो उतना कम होगा। पर हर कोई ये नहीं करता दोस्तों, हर कोई ये नहीं करता है। सस्ता माल भारी में चिपका देंगे आपको, आपको पता नहीं चलेगा। तो उसके लिए क्या करना है, घूमना है, ज़्यादा से ज़्यादा Surat में घूमना है, तो आपको क्वालिटी का अंदाज़ा लगना लग जाए। क्वालिटी में क्या-क्या चेक करना है वो तो आपको पता ही है, मैंने हर चीज़ बताई है। कट चेक करना है, वर्क चेक करना है, नीचे का बॉर्डर चेक करना है, पाइपिंग चेक करनी है, पीछे ब्लाउज में क्या कपड़ा है वो चेक करना है। हर चीज़ अपन को दोस्तों साड़ी खरीदने से पहले चेक करनी है। खरीदने से पहले जितना चेक करना है करो, कोई कुछ नहीं कहेगा। एक बार माल खरीद लिया आप लोगों ने, माल चिपक गया दोस्तों जब तक नहीं बिकेगा। ये मान के चलिए, दिमाग में माइंडसेट बना के चलिए। जितनी मेहनत करनी है खरीदी से पहले करनी है अपन को, ये ध्यान में रखें दोस्तों। सबसे इंपॉर्टेंट है माल खरीदी। Surat में आओगे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आप लोगों के लिए खरीदी, सबसे इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान रखें, अपने जहन में बैठा लें दोस्तों। बढ़ता हूँ अगले पॉइंट की तरफ।
अगला पॉइंट ये है कि ऑनलाइन माल भेज सकते हो। हाँ दोस्तों, हर वीडियो में मैं कहता हूँ 40 पीस मिनिमम क्वांटिटी रहेगी हमारी सैंपल के लिए। उससे ऊपर आपको जितना माल चाहिए इधर से पार्सल हम लगा सकते हैं आपको। पर अगर आप मेरे को रिटेल के लिए इंक्वायरी करें कि भैया दो साड़ी दस साड़ी दे दो, हम नहीं देते। कम से कम आप लोगों को चालीस साड़ी का छोटे से छोटा पार्सल मैं यहाँ से लगवा दूंगा दोस्तों। देखो दोस्तों, आपको बताऊं तो Surat पूरे इंडिया की नहीं कह रहा, एशिया की कपड़े की सबसे बड़ी मंडी है, सबसे बड़ी। यहाँ पे आपको मैं बोलूँ ना दोस्तों तो एक लाख दुकानदार बैठे हैं, एक लाख दुकानदार, कोई पाँच दस दुकानदार नहीं है, एक लाख दुकानदार, कम से कम 500 मार्केट है इधर दोस्तों, 500 मार्केट। 500 मार्केट में हर मार्केटों में आपको कम से कम 500 हज़ार दुकानें आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। तो ये सब चीज़ों को आपको ध्यान रखना है कि इतनी बड़ी मंडी में आप आ रहे हो, समझ रहे हैं आप मेरी बात, इतनी बड़ी मंडी में आप आए हो तो आराम से अच्छे से टाइम लेके आना है और घूमना है, ये ध्यान में रखें। तो इतनी जानकारी आपको आज की वीडियो के लिए दे दी। अगर आपको चाहिए और जानकारी तो मेरे को आगे बताएं, कमेंट्स करें, अगली वीडियो में आपको बताऊंगा। आज की वीडियो के लिए इतना ही, शुक्रिया दोस्तों।